Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं माधुरी एंड आज की वीडियो में आप लोगों के संग शेयर करने वाली हूं V4A के क्वेश्चंस। ठीक है, V4A के मैं क्वेश्चंस आज की वीडियो में शेयर करूंगी। जितने भी क्वेश्चंस रिपीटेड हैं सभी क्वेश्चन मैं यहाँ दिखाने वाली हूँ, तो आप एक बार एग्जाम देने से पहले इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिएगा। बट हाँ, क्वेश्चंस देखने से पहले हम लोग कुछ और भी डिस्कस कर लेते हैं। कुछ क्वेश्चंस थे बच्चों के जो कि आज की वीडियो में वो डिस्कस करने वाले, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये था कि क्या कैमरा ऑन है एग्ज़ाम के टाइम। तो कैमरा की क्वेश्चन थी कि क्या आपका कैमरा जो है वो एग्ज़ाम के टाइम ऑन है कि नहीं। तो यस, कैमरा आपका ऑन है, लेकिन आप जो एग्ज़ाम दोगे कौन सा, जिसमें आपके MCQ और वो है कोडिंग है, जो कि आपका असेसमेंट टेस्ट है, उसमें आपका कैमरा ऑन रहेगा, लेकिन जो साइकोमेट्रिक एग्ज़ाम होगा उसमें कैमरा ऑन नहीं रहेगा। पहला क्वेश्चन, कैमरा ऑन किस में है आपका, जिसमें आपका MCQ and coding है। कैमरा ऑफ किस में है, जिसमें आपका साइकोमेट्रिक टेस्ट होने वाला। साइकोमेट्रिक टेस्ट में आपका कैमरा ऑन नहीं रहेगा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कम टाइम रहता है एंड क्वेश्चंस ज़्यादा होते हैं, वो अभी हम डिस्कस करेंगे। तो ये फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट हो गया आप लोग का। I wish कि जितने भी बच्चों के डाउट है कैमरा ऑन है कि नहीं, ये डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि साइकोमेट्रिक टेस्ट होता क्या है, तो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। साइकोमेट्रिक टेस्ट जो होता है ना, वो नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं, वो ज़्यादा हार्ड नहीं होते। उसमें आप पास हो रहे हो या फेल हो रहे हो उससे कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि वो टोटली देखा जाता है कि आपका बिहेवियर कैसा रहने वाला है कंपनी में। तो उसमें बस क्वेश्चंस कंपनी से रिलेटेड पूछा जाता है, बाहर क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है। जैसे कि अगर आप आपका सिस्टम काम नहीं कर रहा है एंड आप गए हो रिपेयर करवाने के लिए, तो अगर वो आपसे पासवर्ड मांगता है तो आप उसको डायरेक्ट पासवर्ड दे दोगे, मतलब कंपनी में ही वो लड़का है बट उसे डायरेक्ट पासवर्ड दे दोगे कि आप अपना लैपटॉप ऑन करके उसको दोगे। ये क्वेश्चन हो गया। या फिर ये क्वेश्चन हो सक होता है कि अगर आपके सामने से मैनेजर जा रहा है तो आप उसे खड़े होकर विश करोगे कि नहीं करोगे। या फिर ये क्वेश्चन हो सकता है कि अगर आपकी मीटिंग चल रही है और मीटिंग में अगर आपको कुछ बोलना है तो आप इंग्लिश में स्पीक करना पसंद करोगे कि हिंदी में। तो नॉर्मल सी बात है, कंपनी में इंग्लिश में ही बोलना ज़्यादा सही रहता है, कंपल्सरी भी होता है। तो इस तरह के एकदम बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपका कंपनी में बिहेवियर कैसे रहने वाला है। अगर आपके कंपनी में पार्टी चल रहा है तो उस समय आपकी एक्टिविटी क्या होगी, अगर किसी का प्रमोशन हो रहा है तो उस समय आपकी एक्टिविटी क्या होगी। तो बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चन होते हैं। नेगेटिव मार्किंग या उसमें कोई भी मार्किंग नहीं है, आप उसमें पास होते हैं या फेल होते हैं उससे कोई मतलब नहीं है। तो साइकोमेट्रिक एग्जाम को लेके आप लोग परेशान मत होइए। बहुत सारे कमेंट आए मैम, मैम ये साइकोमेट्रिक एग्जाम है क्या, इसमें हमें करना क्या है। तो I wish कि ये डाउट आप लोग का भी क्लियर हो गया। टोटल दो क्वेश्चन के डाउट्स क्लियर हो गए।
मैंने कल कहा था कि मैं आप लोग को आंसर प्रोवाइड करूँगी, तो हाँ मैं भी आपको एक PDF प्रोवाइड करूँगी जहाँ पे आपको आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। एंड उसके अलावा भी अगर कोई क्वेश्चंस रह जा रहा है, क्योंकि मैं कोशिश तो अपनी तरफ से यही की हूँ कि सारे क्वेश्चंस को मैं कलेक्ट कर पाऊँ, बट जितने मिले मैंने उतना कर दिया। बट या अगर कोई क्वेश्चंस बच जाते हैं, ऐसा आपको लगता है कि हाँ ये क्वेश्चंस नहीं है, then आप मुझे टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर सकते हो, या फिर मेरे मेल आईडी पे, या फिर मुझे इंस्टा पे आके कमेंट कर सकते हो, जहाँ पे जो भी प्लेटफॉर्म, या फिर डायरेक्ट आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हो। जो भी प्लेटफॉर्म आपको सही लगे आप वहाँ पर कमेंट कर सकते हो, मैं आपका रिप्लाई कर दूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम लोग पहले देख रहे हैं, अभी आप इसकी स्क्रीन पर जो दिख रहा है क्वेश्चन, ये वी एम फोर का, सॉरी V4A का ये क्वेश्चन है, जिसमें टोटल 25 क्वेश्चन है। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is a decimal equivalent of number 12 in octal. तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होता है 10, ठीक है। तो कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे। इसका आंसर 10 है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, इसका आंसर 10 है, ठीक है। तो इस तरह से आपके बेसिक बेसिक क्वेश्चंस होंगे। ये सभी क्वेश्चंस मैं एक PDF फॉर्म बना के रख दी हूँ, सभी की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूँगी ताकि आप वहाँ से PDF को एक्सेस कर सके। बट पहले आप लोग यहाँ पर भी देख लें ताकि आपको वहाँ पर जाने की ज़रूरत ना पड़े। सेकेंड जो क्वेश्चन है ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इन सभी के जितने भी क्वेश्चन है ना, इन सभी के आंसर आपको नेट पे मिल जाएंगे, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि मैम ने तो इसका आंसर बताया नहीं, मैं इसके आंसर कहाँ से लाऊं। तो एक्चुअली मेरे पास टाइम नहीं है, आज शिवरात्रि है तो थोड़ा सा वर्क ज़्यादा हो गया, इस वजह से मैं सुबह से किसी का भी रिप्लाई नहीं कर रही थी। तो फिलहाल अभी खाली हुई तो सोची आप लोग रिप्लाई दे दूँ, फिर अपना वर्क मैं देख लूँ। तो यहाँ पर मैं क्वेश्चंस आप लोग को दिखा दे रही हूँ, एक बार क्वेश्चंस आप लोग देख लीजिए, सॉल्व कर लीजिएगा। सॉल्व करने के बाद पेपर देने बैठेगा, क्योंकि सभी कोडिंग ये जो MCQ क्वेश्चंस हैं रिपीटेड हैं, तो एक बार आप इन्हें सॉल्व कर लेंगे तो इसके आपका ही प्रॉफिट होगा। प्लस अगर आप जैसे भी एग्जाम देते हो बट कोशिश करना है क्लियर हो जाए, क्योंकि सेकेंड राउंड में पहुंच चुके हो आप, तो कोशिश करना कि हो जाए। इसके बाद से क्या राउंड होने वाला है वो होता है आपका कम्युनिकेशन राउंड, जो कि बहुत बच्चों ने कमेंट किया था कि मैम इसके बाद भी कोई राउंड होगा क्या? हाँ, इसके बाद भी राउंड होगा, वो होता है आपका कम्युनिकेशन राउंड, ठीक है। वो कम्युनिकेशन राउंड होता है, तो वो उसमें राउंड क्या होते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं, उस पर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। लेकिन पहले आपका जो राउंड चल रहा है अभी उसे देख लेते हैं। ये तो आपका आगे का है ना, तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे, बट अभी करंट में जो चल रहा है उसे हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ सभी क्वेश्चंस आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको कोई भी क्वेश्चंस में प्रॉब्लम ना हो। एक बार सॉल्व कर पे अगर आपको PDF फॉर्म मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं मिल पाता, बहुत बच्चे होते हैं जो कि मेरे चैनल से नहीं कनेक्ट हो पाते हैं, तो वो बच्चे यहाँ से इसको विजिट कर सकते हैं, यानी कि वीडियो से आप उन क्वेश्चंस को देख सकते हैं। ये आपका टेंथ क्वेश्चन है। टोटल आपके यहाँ पर 25 MCQ क्वेश्चन होंगे। मैं आपको टोटल 25 MCQ दिखा दे रही हूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, ये आपका ट्वेल्थ नंबर हो गया। आप लोग फटाफट से स्नैपशॉट लेते जाना, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो बहुत बच्चे ये कमेंट करेंगे मैम विजिबल नहीं हो रहा है, तो उसके केस में आप लोग क्या कर सकते हो, अपनी जो वीडियो देख रहे हो ना इसको हाई क्वालिटी में करना एंड हाई क्वालिटी में करके फटाफट से पिक ले लेना, ठीक है। आपको पिक्चर लेने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप फटाफट से स्नैपशॉट ले लेना एंड फिर उस स्नैपशॉट को लेके उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेना। थोड़ा सा तो हार्ड वर्क करना, तो थोड़ा सा मेहनत आपको भी करना पड़ेगा। आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन हो गया, ये रहा आपका सिक्सटीन क्वेश्चन। इसके ये जितने भी मैं अभी आपको क्वेश्चंस दिखा रही हूँ ना, ये आज ही का पेपर है एंड आज ये पेपर मॉर्निंग के टाइम कोई स्टूडेंट दिया था, कोई बच्चा दिया है, तो उसका ये क्वेश्चन पे है, ठीक है। तो अरेंज हो गया तो फिर मैंने कहा आपके संग शेयर कर देती हूँ कि आप सबकी भी हेल्प हो जाएगी। आप यहाँ देख सकते हो बेसिक क्वेश्चंस पूछे गए, मैंने जो आप लोगों को कल टॉपिक बताई थी सभी क्वेश्चंस उन्हीं टॉपिक से ही है, बाहर से एक भी क्वेश्चन नहीं है। जितने भी टॉपिक मैंने आपको बोला था कि इस इस टॉपिक से आपको क्वेश्चंस आएंगे, तो सभी जो है क्वेश्चन वहीं से हैं, ठीक है। ये रहा आपका बीस वाला। इसके बाद इक्कीस नंबर देख लेते हैं, इक्कीस नंबर ये है रहा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका ये वाला ट्वेंटी टू वाला आप लोग देख लीजिए। ट्वेंटी टू के बाद से ये आपका ट्वेंटी थर्ड है, ये रहा ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी टू ऊपर मैंने दिखा दिया है। इसके बाद ट्वेंटी थर्ड के बाद ट्वेंटी फोर, ये रहा क्वेश्चन जो कि है आपका ट्वेंटी फोर। इसके बाद से आपका ये लास्ट क्वेश्चन जो कि है ट्वेंटी फाइव। टोटल मैंने आप लोगों को कल बताया था कि twenty five M C Q question होते हैं। जो जो मैंने टॉपिक बताया था उन्हीं उन्हीं टॉपिक से क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसके बाद से आप ये कोडिंग क्वेश्चन देख सकते हो, इसका क्वेश्चन कहाँ है, ये रहा। ये फैक्टोरियल का प्रोग्राम है जो कि रन हो गया है एंड आउटपुट जो आया था वो आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। इस तरह से आपका आउटपुट आएगा कि आपका जो प्रोग्राम है वो रन हो गया है। और ये रहा आपका कोड फैक्टोरियल का, जूम कर रही हूँ, इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर आपको फैक्टोरियल का कोड मिल जाता है तो इसे आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका हो गया फैक्टोरियल का कोड। बस ये आपका एक PDF हो गया, जहाँ पे आपको क्या दिख रहे हैं सभी जो कि MCQ questions थे वो सभी यहाँ मिल गए। अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये प्रोग्राम कौन सा है, हम्म, कहाँ गया, ये सारे इधर उधर हो गए। मैं अभी आपको एक सीक्वेंस में करके प्रोवाइड करूँगी, एक और PDF प्रोवाइड करूँगी, उस PDF से आपको समझ आ जाएगा। ये तो आपको मैंने कंबाइन कर दिया है, ये भी PDF मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बट एक और है PDF, उसमें सिर्फ और सिर्फ आपके कोडिंग क्वेश्चंस हैं, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड कर दे रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया है MCQ questions, तो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो होता है ना वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाता है तो बच्चे बोर भी हो जाते हैं। तो कोई ना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो अभी जस्ट इसके बाद ही मैं अपलोड करूँगी, तो उस वीडियो को भी आप लोग देख लेना, वहाँ पे आपको कोडिंग के क्वेश्चंस मिल जाएगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही है, मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।